कहानी की शुरुआत होती है एक छोटे से गाँव से, जो अपनी शांति और सरलता के लिए जाना जाता है। लेकिन एक रात ऐसी घटना घटती है, जिसने गाँव में खौफ का माहौल पैदा कर दिया। इस घटना का केंद्र था एक इंसान जो अपने अजीबो-गरीब व्यवहार और चुप्पी के लिए जाना जाता था। लोग उसे हमेशा से कुछ अलग समझते थे, लेकिन किसी ने सोचा भी नहीं था कि उसके अंदर इतनी हैवानियत छुपी हुई है। सुबह के समय जब गाँव के मुखिया अपनी प्रिय बकरी के पास पहुँचे तो उन्होंने उसे निर्जीव अवस्था में पाया। उनकी यह बकरी सिर्फ़ एक जानवर नहीं थी, वो उनके परिवार का हिस्सा थी और सबसे खास बात यह थी कि वह गर्भवती थी। उनके लिए यह सिर्फ़ एक बकरी की मौत नहीं थी, बल्कि उनकी खुशी और उम्मीदों का टूटना था। लेकिन यह मौत किसी साधारण कारण से नहीं हुई थी। किसी ने बकरी के साथ ऐसी दरिंदगी की थी जिसकी कल्पना करना भी मुश्किल था। मुखिया ने गाँव के बड़े बुज़ुर्गों को बुलाकर अपनी पीड़ा और बकरी की हालात के बारे में बताया। धीरे धीरे लोग इकट्ठा होने लगे और हर कोई यही सोचने लगा कि आखिर कौन ऐसा कर सकता है। कुछ बुज़ुर्गों ने गाँव के उस रहस्यमय व्यक्ति का नाम लिया जो रात में अकेले घूमता था और अक्सर लोगों को असहज कर देता। लोगों ने उसकी हरकतों के बारे में बात की, कैसे उसने पहले भी कई बार अपने अजीब व्यवहार से लोगों को परेशान किया था। गाँव वालों ने उस इंसान को पकड़ने का निश्चय किया। उसे पकड़कर पूछताछ करने पर उसने पहले तो सब कुछ नकार दिया।
लेकिन उसकी आँखों में छुपा डर उसकी सच्चाई बयां कर रहा था। थोड़ी ही देर में लोगों को कुछ सबूत मिल गए जो उस रात की घटना से जोड़ते थे। उसकी एक छोटी सी चूड़ी बकरी के पास मिली, जो गवाह दे रही थी कि वो वही था जिसने बकरी के साथ दरिंदगी की थी। गाँव के लोगों ने उसे पकड़कर बाहर निकाल दिया, लेकिन उसके जाते ही गाँव में एक अजीब सी शांति और डर का माहौल बन गया। लोग अब भी उस बकरी के मासूम आँखों में देखी गई पीड़ा को नहीं भूल पा रहे थे। हर रात हर रात उन्हें ऐसा महसूस होता था जैसे उस मासूम की चीखें अभी भी सुनाई दे रही हों। और यह घटना गाँव के लिए एक चेतावनी बन गई, एक याद कि मासूमों पर अत्याचार करने वालों को कभी माफ नहीं किया जाएगा। यह कहानी समाज के उन लोगों के प्रति एक संदेश है, संदेश है जो अपने घिनौने इरादों के कारण मासूमों को नुकसान पहुंचाती हैं। ऐसी घटनाएँ हमें सिखाती हैं कि हमें समाज में इन मामलों को गंभीरता से लेना चाहिए और ऐसे लोगों को समय रहते रोकने के लिए एकजुट होना चाहिए। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल Story for u को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। अगली बार हम फिर से एक नई कहानी के साथ लौटेंगे। तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद।